Hello everyone, welcome back to my channel. गर्मी का मौसम है और ऊपर से मानसून, और इसमें सभी चाहते हैं खूबसूरत होना, और ऑफ कोर्स होना भी चाहिए, हम फीमेल्स का अधिकार होता है खूबसूरत होना। पर उसमें आ जाती है हमें फ्रैकल्स, ब्लैक स्किन हो जाती है, सनस्टैन हो जाते हैं हमारे स्किन पे, और पता नहीं क्या-क्या परेशानियाँ हो जाती है और हमारी स्किन हो जाती है डैमेज। तो आज मैं आपको एक ऐसी रेमेडी बताने वाली हूँ जिसके लिए आपको कुछ भी ख़रीदना नहीं है, ये चीज़ें आपके किचन में ही मौजूद है और उसी से हम आपको खूबसूरत बनाने की रेमेडी बता रहे हैं। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल नोटिफिकेशन ज़रूर दबाएं। तो आइए शुरू करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए एक आलू, मैंने इसको पील ऑफ किया है और आलू मुझे छोटी ही साइज़ का मैंने लिया है क्योंकि ज़रूरत नहीं थी बड़ी साइज़ की। और एक टमाटर चाहिए छोटी साइज़ का। अगेन हमें इसका जस्ट जूस चाहिए, तो इस टमाटर को हम सब्जी में यूज़ कर सकते हैं। अब हम आलू को अच्छे से ग्रेट करेंगे, या आप चाहे तो मिक्सी में इसको पीस के इसका जूस निकाल सकते हैं। मैं ग्रेटर से ग्रेट कर रही हूँ और इसके थ्रू इसका जूस निकालूंगी। आलू हमारी स्किन के लिए बहुत अच्छा होता है। जैसे कि मैंने प्रीवियस वीडियोस में आपको बताया है कि आलू से हमारी स्किन नेचुरली ब्लीच होती है और आलू घर में ही अवेलेबल होता है, हमें इसके लिए पैसे भी खर्च नहीं करने पड़ते एक्स्ट्रा। सब्जी तो आती होगी आपके घर में, तो वो चीज़ें आप अपनी स्किन पे भी अप्लाई कर सकते हैं। साइंस कहता है कि जो चीज़ हम खा सकते हैं, कंज्यूम कर सकते हैं, उसे आप स्किन पे लगा भी सकते हो। तो आलू हमारे स्किन को वाइट करने में काफ़ी हेल्प करता है, आपके स्किन के दाग धब्बों को मिटाने में काफ़ी हेल्प करता है। तो आलू को मैंने यहाँ पे अच्छे से ग्रेट कर लिया है और अब मैं इसे एक स्टेनर में डालकर इसका जूस मैं निकालूंगी। यहाँ पे मैं एक चम्मच के लगभग जूस निकाल ली हूँ, इतना ही लगेगा। इसके बाद इस आलू के जूस को मैंने एक बाउल में रख लिया है। आप कोशिश करें कांच के बाउल को यूज़ करने के लिए। मैं यहाँ पे बोन चाइना का बाउल ली हूँ और इसके बाद मैंने इसमें टमाटर को कट ऑफ किया है एंड इसको, इसका जूस हमें निचोड़ना है। जस्ट ध्यान रहे कि इस टाइम में आप अपने हाथ को अच्छे से वॉश रखना ताकि इस टमाटर को आप री यूज़ कर सको, आप उसको सब्जी में डाल सको। अगर हाथ गंदे रहेंगे तो स्किन के लिए भी अच्छा नहीं है और खाने के लिए भी अच्छा नहीं है। तो मेरे हाथ अभी बहुत साफ़ है और मैं इस टमाटर को, इस टमाटर को मैं सब्जी में नहीं डालूंगी, एक्चुअली इससे दूसरी रेमेडी तैयार करूँगी मैं। तो फ़िलहाल अभी इस रेमेडी की बात करते हैं। तो यहाँ पे मैंने पूरा टमाटर का जो जूस है वो निकाल लिया है एंड इसे अब अच्छे से मिक्सअप करना है। अच्छे से जब तक, तब तक मिक्स करना है जब तक कि इसका जो टमाटर का जूस है वो आलू के जूस में मिक्सअप ना हो जाए।
और ये अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें करना है क्या, अपने फेस को अच्छे से क्लीन कर लेना है। अब पॉसिबल हो तो कोई भी माइल्ड फेस वॉश से आप फेस को क्लीन कर लो और इसके बाद हमें चेहरे पर अप्लाई करना है। आगे मैं आपको बताने वाली हूँ कि इसे कैसे अप्लाई करना है। तो चलिए देखते हैं हम आगे कैसे अप्लाई करते हैं। और अभी देख सकते हैं मेरा फेस जो है बहुत ही डल सा लग रहा है, आप टैन टैन थोड़ी लग रही है आपको और अच्छा नहीं लग रहा है। और ये मेरा बिना मेकअप का फेस है, ऑफ कोर्स आप लोग जानते ही हो। तो यहाँ पे मैं इसको एक कॉटन पैड के सहायता से अपने फेस पे अप्लाई करूँगी। मैंने अपने फेस को अच्छे से वॉश कर लिया है, तो आपको ध्यान रखना है कि फेस वॉश ज़रूरी है करना। और इसे कॉटन पैड के हिसाब से मैंने अपने पूरे फेस पर इसको अप्लाई किया है। एंड अप्लाई करके मैं इसे बीस मिनट के लिए छोड़ दूँगी। वैसे तो ये पाँच से सात मिनट में सूख जाएगी, लेकिन मैं फिर भी बीस मिनट लूँगी। क्यों? क्योंकि इसके जो गुड प्रॉपर्टीज़ है वो हमारे स्किन में ऑब्ज़र्व हो जाए, जो हमारे स्किन की जो ब्लैकनेस है ये उसे अच्छे से रिमूव कर पाए, उसको उतना टाइम मिले। तो अभी आप देख सकते हैं मैं अपने पूरे फेस पे इसे अप्लाई कर ली हूँ। मैंने अपने आईलिड पे भी लगाया है, ध्यान रहे कि आपके आँखों में ये चीज़ें ना जाए। और मैंने अपने नेक को भी कवर किया है और ये नेक नेक की कालिक को भी हटाने के लिए काफ़ी हेल्प करता है। अब इसे हम अच्छे से सूखने देंगे एंड इस समय आपको कुछ भी बोलना नहीं है। और आप अभी देख सकते हैं कि मैंने इसे ठंडे पानी से वॉश किया है। इसके बाद आ, हमें कोई फेस वॉश यूज़ नहीं करना है। और आप इंस्टेंट देख सकते हो कि हमारे मेरी स्किन पे काफ़ी ग्लो आ रही है, ऐसा लग रहा है हाइलाइटर लगाया है।
तो वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक किए बिना कहीं नहीं जाना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना और इसे शेयर ज़रूर करना।